जय हिंद दोस्तों, उम्मीद है सभी लोग शानदार होंगे और अपनी तैयारी में मस्त होंगे। और दोस्तों आपके अग्निवीर एग्ज़ाम की तैयारी ठीक तरीके से चल रही होंगी और मुझे उम्मीद है कि आप जितने भी practice set देख रहे होंगे उनसे दोस्तों आपको काफ़ी अच्छी खासी मदद मिल भी रही होगी। तो दोस्तों आज हमारा practice set का तीसरा दिन है, जिसमें आज हम दोस्तों GK के दोस्तों टोटल पंद्रह क्वेश्चन करने वाले हैं और ये पंद्रह क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और हम इन क्वेश्चनों से रिलेटेड दोस्तों जो ऑप्शन है उनको भी अच्छे तरीके से यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको कंफर्म रूप से बताना है कि आपका कितना स्कोर दोस्तों आज के इस वीडियो में बन रहा है। आज पंद्रह क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं ये भी कमेंट में बताना है। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक एक करके। तो पहला ये है दोस्तों क्वेश्चन कि निम्न में से मेघदूत किसकी रचना है। तो दोस्तों मेघदूत किसकी रचना है? तो दोस्तों मेघदूत वाल्मीकि की रचना है या कालिदास की या सूरदास की या कबीरदास की। तो मैं बता दूं दोस्तों जो मेघदूत है ये आपके कालिदास की रचना है। और कालिदास की और रचना क्या क्या है? तो कालिदास की और एक रचना है, एक तो है दोस्तों अभिज्ञान शाकुंतलम और दूसरी क्या है दोस्तों मेघदूत, ये इनकी रचना है दोस्तों। और कुमार संभवम भी जो है कालिदास की ही रचना है, आपको याद रखना है। और रही बात वाल्मीकि की, तो वाल्मीकि की दोस्तों क्या थी, वाल्मीकि ने रामायण लिखी थी और सूरदास की रचना सूरसागर, सुरसारावली, साहित्य लहरी है। और कबीरदास दोस्तों निर्गुण भक्ति के दोस्तों कवि है, जिनकी रचना बीजक है दोस्तों। अब इसके बाद ये बात आपको याद रखते जाना है, मैं जो जो चीज़ बोलता हूँ अपने एक कॉपी में दोस्तों जो नेक्स्ट ऑप्शन रहते हैं उनके आंसरों को भी आपको नोट करना है, जिससे आपके दोस्तों अच्छी खासी तैयारी हो जाएंगी। एक के बदौलत आपके चार चार क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं ना, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ की राजधानी, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ की राजधानी क्या है? भिलाई है या रायपुर है या राजनांदगांव है या भोपाल है। तो दोस्तों मैं बता दूं ये भोपाल को तो आप कट कर दीजिए क्योंकि ये मध्य प्रदेश की राजधानी है। और राजनांदगांव दोस्तों छत्तीसगढ़ का एक शहर है और भिलाई भी एक छत्तीसगढ़ का शहर है, लेकिन रायपुर दोस्तों छत्तीसगढ़ की राजधानी है। तो ये ऑप्शन नंबर भी आपका करेक्ट होगा। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कथक शास्त्रीय नृत्य किस राज्य का है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि शास्त्रीय नृत्य बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शास्त्रीय नृत्य दोस्तों कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? आठ प्रकार के होते हैं। हिंदी यानी हमारे संविधान द्वारा आठ शास्त्रीय नृत्य को माना गया है और नौ नौवा दोस्तों जिसे अर्ध शास्त्रीय नृत्य माना गया है वो छऊ है, लेकिन उसको पूरी मान्यता नहीं दी गई है, जिसका नाम छऊ है दोस्तों, छऊ उसका नाम है आठ नब्बे का, लेकिन इसे मान्यता नहीं मिली है। और आठवें में आपके शास्त्रीय नृत्य जिसको मैं एक एक करके आपको यहाँ पर डिस्कस भी करा रहा हूँ। दोस्तों कथक शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो मैं बता दूँ ये आपके उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित है और इसके फेमस कलाकार का नाम है दोस्तों क्या, बिरजू महाराज। बिरजू महाराज जो है किस, अगर से कभी आ जाता है किससे संबंधित है तो कथक से संबंधित है, आपको ये लगाना है। और दोस्तों तमिलनाडु से, तो तमिलनाडु कहाँ यानी तमिलनाडु का कहाँ कौन सा शास्त्रीय नृत्य है? तो वो तो दोस्तों आपका भरतनाट्यम है और उड़ीसा का ओडिसी है और दोस्तों केरल का आपका मोहिनीअट्टम और कथकली है। मैंने आपको पहले ही ये बता भी दिया है दोस्तों। तो आपका यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? तो यहाँ पर आपका करेक्ट करेक्ट आंसर हो जाएगा कथक शास्त्रीय नृत्य किस राज्य का है? तो उत्तर प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सत्रिया कहाँ का नृत्य है? तो मैं आपको बता दूं कि सत्रिया जो है सबसे, अगर से प्रश्न में आ जाता है कि सबसे पुराना कौन सा शास्त्रीय नृत्य है, तो दोस्तों सत्रिया शास्त्रीय नृत्य है जो कि कितने वर्ष पुराना है? तो 500 वर्ष पुराना है। तो दोस्तों सत्रिया शास्त्रीय नृत्य कहाँ का है? तो बता दूँ ये है आपके असम का। असम आपका करेक्ट आंसर होगा। और आपको मैंने अभी बता दिया कि उत्तर प्रदेश का कथक है, तमिलनाडु का भरतनाट्यम है और मणिपुर का, मणिपुर जो है मणि, मणिपुरी का है दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपका विधानसभा सदस्यों का कार्यकाल, मतलब दोस्तों जो आपके विधायक होते हैं उनका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो सिंपली सी बात है, सभी लोग जानते हैं कि पाँच वर्ष का उनका कार्यकाल होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद दोस्तों अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसे, यहाँ पर थोड़ी मिसप्रिंट हो गई है, हिटमैन कहा जाता है। तो दोस्तों किसे हिटमैन कहा जाता है? तो मैं बता दूं कि ऐसे कौन से खिलाड़ी हैं जिसे हिटमैन के नाम से जाना जाता है? तो बता दूं वो है आपके रोहित शर्मा। रोहित शर्मा का हाईएस्ट स्कोर कितना था? तो दो सौ चौंसठ, आपको ये भी याद रखना है दोस्तों। तो हिटमैन के नाम से किसे जाना जाता है? रोहित शर्मा को जाना जाता है। और विराट कोहली का भी कभी आ जाता है कि विराट कोहली को किस नाम से जाना जाता है, तो इन्हें दोस्तों चीकू के नाम से भी जाना जाता है। आपको हंसी भी आएंगी इनके नाम को सुनकर। और सचिन तेंदुलकर को दोस्तों गॉड ऑफ क्रिकेट और मास्टर ब्लास्टर के नाम से भी जाना जाता है। यानी आपका यहाँ पर हिटमैन हो जाएगा रोहित शर्मा, आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माय लाइफ माय म्यूजिक, यहाँ पर माय लिखिएगा, ये माय है, माय लाइफ माय म्यूजिक किसकी किताब है? तो ये दोस्तों किसकी किताब है? पंडित रविशंकर, अनुष्का शंकर, भजन सोपारी या विवेक शर्मा। तो मैं बता दूं कि माय लाइफ माय म्यूजिक ये जो है पंडित जो है रविशंकर की किताब है, जो कि दोस्तों किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? ये सितार वाद्य यंत्र से संबंधित है। और इनकी बेटी का नाम क्या है? अनुष्का शंकर है दोस्तों, आपको याद रखना है। और ये पंडित रविशंकर को सन उन्नीस सौ निन्यानवे में क्या मिला था? भारत रत्न मिला था, ये भी आपको बात याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दोस्तों कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार या महाराष्ट्र? तो बता दूं दोस्तों ये जो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है ये मध्य प्रदेश में स्थित है। और मध्य प्रदेश के और राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन से हैं? तो जैसे कूनो हो गया, कूनो, उसके बाद दोस्तों आपका वन विहार भी जो है मध्य प्रदेश में है दोस्तों। ये सब आपको याद रखना है। मैं दोस्तों ये सब आपको मैं कराने को तो दोस्तों एक झटके में क्वेश्चन पढ़ के उसका आंसर टिक लगा दूंगा, लेकिन दोस्तों मेन ऑप्शनों का अदर ऑप्शन का भी उत्तर बताने से मेरा मेन मकसद ये है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हो सके। जैसे आपको मैं यहाँ पर पंद्रह क्वेश्चन तो करा रहा हूँ, लेकिन आपकी कम से कम पचास क्वेश्चन लायक की तैयारी इसी practice set के माध्यम से हो जाए, ये मेरा मकसद है दोस्तों। इसके बाद नौवां क्वेश्चन है कि पंजाब केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो पंजाब केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है। लाला लाजपत राय जी को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। और ये रही बात लोकमान्य तिलक, लोकमान्य तिलक जी का क्या योगदान था? तो इन्होंने दोस्तों हमारे देश में दोस्तों जो गणेश उत्सव का था प्रारंभ किया था। गणेश उत्सव का प्रारंभ इसलिए किया था कि स्वतंत्रता के समय दोस्तों, स्वतंत्रता की तैयारी करने के समय लोग एकजुट कैसे होंगे, क्योंकि अंग्रेजों की बहुत दोस्तों पाबंदी थी, तो इसके लिए दोस्तों गणेश उत्सव के माध्यम से लोग एकत्रित एकत्रित होंगे, इसलिए उन्होंने उन्होंने गणेश उत्सव प्रारंभ किया था। तो कभी ऐसा आ जाए कि गणेश उत्सव क्यों किसने प्रारंभ किया था, तो लोकमान्य तिलक आपको लगाना है। उसके बाद दोस्तों भगत सिंह, भगत सिंह को तो दोस्तों शहीद आजम के नाम से जाना जाता है और राजगुरु भी नहीं होगा, मतलब लाला लाजपत राय जी आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। इस पर नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि लावनी, ये यहाँ पर थोड़ी मिसप्रिंट है कि कहाँ का लोक नृत्य है। तो मैं बता दूं कि लावनी जो लोक नृत्य है ये महाराष्ट्र का लोक नृत्य है, मैंने आपको पिछली भी क्लास में बताया था। और यहाँ का और एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है जिसको दोस्तों तमाशा भी कहते हैं ना, तमाशा, ये आपको यहाँ लगा देना है। और छत्तीसगढ़ का तो दोस्तों पंडवानी मैंने आपको बताया था और सुआ बताया था। और दोस्तों मध्य प्रदेश का मैंने आपको बताया था घड़लिया हो गया, मटकी हो गया, ये बताया था, है ना, ठीक है। उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामायण की रचना किसने की थी? तो दोस्तों अभी मैंने बताया था आपको कि रामायण की रचना किसने की थी, वाल्मीकि जी ने की थी। और दोस्तों तुलसीदास जी ने तो रामचरितमानस की रचना की थी दोस्तों। और दोस्तों कभी अगर से आपको आ जाता है कि कंबन ने भी रामायण की रचना की थी तो किस भाषा में की थी, तो इन्होंने दोस्तों तमिल भाषा में की थी। किसमें? तमिल भाषा में रामायण की रचना कंबन ने की थी। तो रामायण की रचना किसने की थी, तो वाल्मीकि जी ने की थी, आपको याद रखना है। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है बारहवां नंबर का कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून, बीस जून, बीस जुलाई या बीस अगस्त। तो दोस्तों बता दूं सभी ने कॉमन सी बातें पढ़े होंगे पाँचवीं आठवीं में कि पर्यावरण दिवस पाँच जून को मनाया जाता है। ये आपका करेक्ट यहाँ पर आंसर होने वाला है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उड़ीसा की राजधानी क्या है? तो उड़ीसा की राजधानी आपका क्या है दोस्तों? भुवनेश्वर है। और रही बात दिसपुर, तो दोस्तों किसकी? असम की राजधानी है। तो मतलब अविना उड़ीसा की राजधानी क्या होंगी? भुवनेश्वर होंगी। आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जनवरी। यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है दोस्तों, ये पंद्रह जनवरी इसको कर लीजिएगा, पंद्रह जनवरी, कितना? पंद्रह जनवरी। तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए पंद्रह जनवरी है, ऑप्शन नंबर बी पाँच फरवरी और ऑप्शन नंबर सी चौदह नवंबर और ऑप्शन नंबर डी पाँच मार्च। तो दोस्तों यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा पाँच पंद्रह जनवरी। पंद्रह जनवरी को जो है इंडियन आर्मी डे मनाया जाता है, मतलब ये पंद्रह जनवरी आप करेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है, ये पंद्रह जनवरी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लता मंगेशकर जी को भारत रत्न कब मिला था?
तो मैं बता दूं दोस्तों, लता मंगेशकर जी हमारे देश की दोस्तों जो है एक प्रसिद्ध दोस्तों गायिका थी और एक और गायिका भी थी दोस्तों एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी, जिनको दोस्तों लता मंगेशकर जी से पहले जो है उन्नीस सौ अंठानवे में क्या है भारत रत्न मिला था। लेकिन लता मंगेशकर जी को कब मिला था ये मैं आपके लिए दोस्तों होमवर्क रखता हूँ, आपको बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और होमवर्क में बताइएगा कि लता मंगेशकर जी को जो है कब भारत रत्न मिला था और ये आज की क्लास कैसी लगी ये भी कमेंट में बताइएगा। और रही बात, आप ये सोच रहे होंगे कि भैया ऐसा लेवल इतना आसान तो नहीं आता, इतना यानी आप बहुत नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन करा रहे हैं, इतना आसान पेपर आएगा क्या? जी हाँ दोस्तों, आपका Army Agniveer का एग्जाम है, कोई यूपीएससी का एग्जाम नहीं कि हार्ड आ जाए, क्योंकि दोस्तों Army Agniveer के इस एग्ज़ाम के माध्यम से दोस्तों उन्हें फिजिकल के लिए क्वालिफाई कैंडिडेट को बुलाना है। और दोस्तों फिजिकल के बाद भी आपको दोस्तों सौ नंबर का, यानी आपका एग्ज़ाम के बाद भी आपका सौ नंबर का पेपर होगा। इसलिए दोस्तों आपकी कट ऑफ जो है ज़्यादा नहीं जाने वाली है। नॉर्मल अगर से आप दोस्तों पच्चीस प्लस क्वेश्चन, पच्चीस से तीस प्लस, तीस प्लस क्वेश्चन करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम क्वालिफाई होने के चांसेस है। और आपकी इधर तीस दूनी साठ नंबर हो जाएंगे और सौ नंबर का फिजिकल मतलब एक सौ साठ प्लस में आपका दोस्तों सिलेक्शन के सौ चांसेस हो जाते हैं। तो दोस्तों मिलेंगे जल्दी नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें।